Hello student, today we will learn how to do rapid sketch. अभी आपका जो स्टेप बाय स्टेप बुक में दिया गया है, जो भी शेडिंग दिया गया है, उसको बोलते हैं रैपिड शेडिंग, ठीक है ना। रिपीटेडली वो शेड होता है। तो जैसे मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, लुक एट here, clear. ये जस्ट एक कैप का हो गया। तो इसको आप रिपीटेड करना, लेकिन आपको प्रैक्टिस बहुत चाहिए, इसीलिए आप धीरे-धीरे करके उसको धीरे-धीरे पास पास में ही खींच खींच के उसको जाना है। मान लो उसको अभी मैं रिपीटेड, अगर मैं स्पीड करूँगा तो कुछ इस तरह होगा, लेकिन आपका प्रैक्टिस नहीं है तो आप उसको थोड़ा आपके लिए दिक्कत होगा। अगर आपका प्रैक्टिस होता तो आप ऐसे क्रॉस हैचिंग भी कर सकते हैं, और उसको और थोड़ा फिनिशिंग करने के लिए पास में भी आप ऐसे जा सकते हो और उसको फिनिश कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत है। अगर आपका प्रैक्टिस सही है तो आप इस तरह क्रॉस हैचिंग या प्लेन हैचिंग ऐसे कर सकते हैं। ये जैसे मैं शेडिंग किया, तो इसी तरह आपको उसको कंप्लीट करना होगा आपका ड्राइंग कॉपी में, जो भी ड्राइंग आएगा। लेकिन फ़िलहाल आप ये जो प्रोसेस में बताया सिंगल सिंगल लाइन देने का, वैसे ही आपको करना है। तो इसी तरह आपको जो भी होमवर्क दिया जाएगा आप उसको कंप्लीट करोगे। Okay, thank you.